तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ अपनी एक बहुत ही फेवरेट रेसिपी अपने ही स्टाइल में शेयर करने वाली हूँ। सच बताऊँ, जब भी मेरा अपने आप के लिए कुछ मनाने का मन करता है ना, सोचती हूँ कि कुछ स्पेशल बनाऊँ सिर्फ खुद के लिए, तो ये रेसिपी मुझे हमेशा याद आती है। तो सोचा चलिए आज बना रही हूँ तो आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो इसे बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर एक कप से थोड़ा सा कम साबूदाना ले लिया था, उससे हमने दो बार वॉश कर लिया। फिर पानी डालकर ना पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, बस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ना है। उसके बाद सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल दीजिए और पाँच बड़े चम्मच इसमें आप पानी डालिए बस, और कवर करके आप इसे कम से कम दो घंटे के लिए छोड़ दीजिए। मिनिमम आपको दो घंटे के लिए रखना है, अगर मैक्सिमम आपके पास टाइम है तो पाँच घंटे, छः घंटे या फिर पूरी रात भी इसे रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कम से कम दो घंटे रखने के बाद आप देखेंगे हमारे ये साबूदाने कितने परफेक्टली फूले जा चुके हैं और अब ये बनने के लिए तैयार है। तो भाई मेरी जो सबसे फेवरेट रेसिपी है वो है साबूदाने की खीर, बट उसे बनाने का जो मेरा तरीका है ना वो बहुत डिफरेंट है। चलिए इस डिफरेंट तरीके से इस खीर को बनाते हैं। इसे बनाने के लिए ना हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में डालेंगे एक टीस्पून देसी घी, ज़्यादा नहीं, एक टीस्पून देसी घी डालेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालते हैं ड्राई फ्रूट्स, जो आपको पसंद हो वो आप इसमें इस्तेमाल कर लें। मैं डालती हूँ आधी मुट्ठी काजू, आधी मुट्ठी बादाम और आधी मुट्ठी पिस्ता। ये तीनों मेरे फेवरेट वाले ड्राई फ्रूट्स हैं और इन्हें ना क्रिस्पी ज़रूर करें। लाइक अगर आप इस तरीके से इसे भून कर फ्राई कर कर खाते हैं ना इस रेसिपी में, तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, ट्रस्ट मी बहुत अच्छा आता है। अब बस मैंने इसे हल्का सा सुनहरा होने तक फ्राई कर लिया। अब बस इन सबको हम निकाल लेते हैं बाहर और ये देखिए ये हमारे क्रिस्पी से ड्राई फ्रूट्स बनकर तैयार हो चुके हैं। अब दोस्तों कढ़ाई में रह गया है थोड़ा सा देसी घी, तो अब मैं इसे बाहर नहीं निकालती हूँ। मैं क्या करती हूँ ना, इसी स्टेज में इसमें दूध ऐड कर देती हूँ। पर प्रॉब्लम पता है क्या होती है, जब हम ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करते हैं ना तो उनकी कुछ स्किन जो है ना वो देसी घी में रह जाती है। तो यहाँ पर ज़्यादा मेहनत ना करते हुए सबसे पहले ना आप इसमें दूध ऐड कर लीजिए और उसको धीमी आंच पर पकने दीजिए। एक लीटर मैंने दूध लिया है, यहाँ पर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। अब उसके बाद जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं ना, अगर आप उन्हें हाथों से चॉप करने जाएंगे ना तो थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसे जल्दी जल्दी बनाने के लिए ये वाला जो फूड चॉपर है, मैं इसमें इसे एक से दो बार इस तरह से धागे को खींच कर <laughs> चॉप कर लेती हूँ। और बस हमारे जो ये ड्राई फ्रूट्स हैं यह आधे दरदरे पिस जाते हैं। बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं करना, इनका फ्लेवर आना चाहिए, कुछ छोटे कुछ बड़े, तो इसमें पीसना मुझे बहुत पसंद है। ड्राई फ्रूट्स रेडी हो चुके हैं और इस रेसिपी में जो सबसे इम्पॉर्टेंट है ना वो ये वाला स्टेप है। आधी मुट्ठी, सॉरी आधा कप, आधा कप हम यहाँ पर लेंगे काजू, उनका बनाएंगे पाउडर और उसके बाद इस रेसिपी में करेंगे हम इस्तेमाल। लाइक जब भी हम खीर बनाते हैं ना तो कई लोग खोआ इस्तेमाल करते हैं, कई बार मिल्क पाउडर इस्तेमाल करते हैं, कई बार कुछ भी इस्तेमाल नहीं करते, हर किसी की अपनी मर्ज़ी होती है। बट मैं जब अपने लिए बनाती हूँ ना तो मैं ये काजू पाउडर यूज़ करती हूँ, इससे इस रेसिपी का टेस्ट ही बदल जाता है।
अब जो हमने दूध यहाँ पर डाला था ना, उसके ऊपर तैर कर आ गई है ड्राई फ्रूट्स की स्किन। तो ज़्यादा मेहनत ना करते हुए एक छलनी लीजिएगा चाय वाली, एक बार हम इसके ऊपर फैलाएंगे ना तो बस ये देखिए जितनी भी स्किन है सब छलनी में आ गई। बिना मेहनत किए आपका काम आसान हो जाएगा। और अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं। तो इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे साबूदाने। जितने साबूदाने हमने भिगोए थे ना उतने नहीं डाले हैं, मैंने आधे इसमें इस्तेमाल किए हैं, क्योंकि जो साबूदाने की खिचड़ी है ना वो जैसे जैसे पकती है ना वैसे वैसे गाढ़ी होने लग जाती है। और अगर हम उसे थोड़ा टाइम के लिए रख देंगे ना तो वो इतनी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी कि खाने में अच्छी नहीं लगती। तो यहाँ पर मैंने जितने साबूदाने भिगोए थे उसके आधे इस्तेमाल किए हैं। आप साबूदाने इसमें डाल दीजिए, धीमी आंच पर इसे 10 से 12 मिनट तक पकने दीजिए। उसके साथ ही हम यहाँ पर काजू का पाउडर डाल देंगे। दोस्तों काजू के पाउडर से ना इस रेसिपी में एकदम रबड़ीदार वाला फ्लेवर आता है जो कि बहुत अच्छा लगता है। तो बस काजू का पाउडर भी धीमी आंच पर इसके साथ पकेगा। 10 से 12 मिनट इसे धीमी आंच पर पकने देंगे तो आप देखेंगे जो साबूदाने हैं ना हमारे वो तैर कर ऊपर आ जाएंगे। साथ ही जो इनका लुक है वो देखिए कैसा ट्रांसपेरेंट सा दिखाई दे रहा है, बिल्कुल ऐसा ही हो जाना चाहिए। और यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी देखिए पहले के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है। जैसे जैसे आप इसे धीरे धीरे पकाते जाएंगे ना ये और गाढ़ा होता जाएगा। हमें सिर्फ तब तक पकाना है जब तक साबूदाने ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, यानी कि आर पार ना दिखाई दे, उससे ज़्यादा हम इसे और नहीं पकाएंगे। तो बस थोड़ी देर हो चुकी है, 10 से 12 मिनट हो चुके हैं, 15 मिनट हो चुके हैं ओवरऑल। उसके बाद अब हम इसमें आगे की चीज़ें ऐड करते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले डालेंगे एक टीस्पून इलायची पाउडर। फ्रेश इलायची को मैंने क्रश किया हुआ है और इससे इस रेसिपी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही मैंने सबसे पहले ना केसर वाला दूध बना दिया था। केसर दूध के अंदर डाल के थोड़ी देर के लिए रख दिया था, थोड़ा गर्म दूध था उसमें केसर के धागे डाल दिए थे, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही हम अपने पसंद और स्वाद के अनुसार इसमें चीनी ऐड कर दीजिए और जितने भी ड्राई फ्रूट्स हमने चॉप किए थे वो भी सभी इसमें ऐड कर दीजिए। बस इन सबको ऐड करने के बाद एक बॉयल आने देंगे, उससे ज़्यादा नहीं। जब हम इस खीर को पकाएं ना उस स्टेज पर इसकी कंसिस्टेंसी को हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं करना है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जितना आप इसे अभी गाढ़ा कर लेंगे ना बाद में ये उतनी बेकार लगने लग जाती है। तो थोड़ी देर भी रखेंगे ना आप इसे 15-20 मिनट, उसमें ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो जैसे ही आप देखें कि इसमें अच्छा सा उबाल आ चुका है, हार्डली मैंने इसे 15 मिनट कुक किया है बस, उससे ज़्यादा कुक नहीं किया है। इस स्टेज पर आप गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दीजिए और इसे ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। साबूदाने हमारे बिल्कुल परफेक्टली कुक हो जाएंगे स्टीम में ही, अभी कुक हो चुके हैं। वैसे अगर हल्की सी कोई कसर होगी तो स्टीम में कुक हो जाएगी। और ये है कंसिस्टेंसी जहाँ पर आपको इस खीर को छोड़ना है, बस इससे ज़्यादा और इसे नहीं पकाना। तो यहाँ पर मैंने इसे छोड़ दिया। यहाँ पर आप मिठास टेस्ट कर लीजिएगा, जैसा भी आपको मीठा पसंद हो, अगर कम लगे तो आप इसमें ऐड कर लीजिए। और उसके बाद पहले मैं इसे रूम टेम्परेचर पर थोड़ा सा ठंडा होने देती हूँ। दोस्तों जब ये रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाएगा फिर मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाऊंगी कि ये कैसा लग रहा है। और अगर आप इसे फ्रिज में रख देंगे ना तो ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो बस इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। और अब मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ हमारी जो खीर है कितनी परफेक्टली कुक हो चुकी है। मैंने इसको रूम टेम्परेचर पर ही ठंडा किया है और ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए कितनी कमाल की लग रही है ना। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिएगा, मैं सच बता रही हूँ। नॉर्मल जो खीर बनाते हैं ना हम साबूदाने की, वो एकदम डिफरेंट लगेगी और ये वाली एकदम डिफरेंट लगेगी। तो आप मेरी इस रेसिपी को ट्राई करना। अगर यहाँ तक वीडियो देखी है मतलब आपको वीडियो पसंद आ रही है तो कमेंट्स करके बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। अगर आपका कोई सजेशन हो ना तो वो भी मुझे बताइएगा, मैं ज़रूर से इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगी। आपके कमेंट्स से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। साथ ही मुझे ये भी बताइए कमेंट्स में कि आपको कौन सी वाली खीर पसंद है, चावल की, सेवइयों की, साबूदाने की, कौन सी वाली खीर पसंद है, ठीक है। अब ये वीडियो हो चुकी है कंप्लीट, ये रेसिपी कंप्लीट हो चुकी है। मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर मेरे पेज पे न्यू हो तो मेरे पेज को फॉलो कर लो, यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ ज़रूर मिलूंगी, जल्दी जल्दी मिलूंगी। तब तक के लिए बाय।